Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट 11th standard के लिए बायोलॉजी सब्जेक्ट का lecture video लेकर आ गया दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे 11th standard के लिए बायो सब्जेक्ट का जो हमने चैप्टर नंबर 10 की शुरुआत की थी, जिसका नाम है animal Tissue. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 2 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो प्रीवियसली हमने बात किया था दोस्तों एपिथेलियल टिश्यूज की, एंड एपिथेलियल टिश्यूज में दो टाइप होते हैं, सिंपल एपिथेलियल टिश्यू एंड दूसरा होता है कंपाउंड एपिथेलियल टिश्यू। तो सिंपल एपिथेलियल टिश्यू जो फर्स्ट लेक्चर में ऑलरेडी हमने डिस्कस किया था एंड पूरा कवर किया था। आज हमें सेकंड टाइप का जो टिश्यू है that is known as a compound epithelial tissue क्या होता है, इसके टाइप्स कौन से होते हैं, इसके टाइप्स के अंदर भी बहुत सारे टाइप्स है दोस्तों, वो सब चीज़ हम लोग को आज के इस लेक्चर में पढ़ना है। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहली बात यहाँ पे that is compound epithelial जो टिश्यू होता है उसमें नंबर 1 जो टाइप है वो है स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम। तो ये जो स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम टिश्यू है इसमें क्या होता है कि जो न्यूक्लियस होता है ना, ये प्रेजेंट रहता है स्ट्रैटम जर्मिनेटिवम में प्रेजेंट होता है, यानी कि जो बेस होता है उसमें प्रेजेंट होता है, और जो सेल्स होते हैं वो फ्री सरफेस पे होते हैं और साथ ही में क्या हो जाते हैं, फ्लैट हो जाते हैं, एंड साथ ही में इसके अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं रहता है, it lacks the nucleus and इसी को बोलते हैं स्ट्रैटम कॉर्नियम। इसका मेन फंक्शन ये है कि वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, एंड कहाँ पे प्रेजेंट रहता है, जो हमारा स्किन का एपिडर्मिस होता है ना, वहां प्रेजेंट होता है। आपका इसोफेगस जो होता है, यानी कि गला जो होता है आपका, जो फूड को कैरी करता है इसोफेगस, फूड पाइप जिसको बोलते हैं, वहां पे प्रेजेंट होता है। वजाइना जो होता है, यानी कि जो फीमेल का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है वजाइना, और रेक्टम जहां पे होता है, यहाँ पे लार्ज इंटेस्टाइन का सबसे आखिरी वाला पार्ट जहां पे हमारा वेस्ट प्रोडक्ट स्टोर होता है, that is known as the rectum. And ये सभी चीज, यानी कि जितने भी ऑर्गन्स मैंने डिस्कस किया, ये सभी के सभी किससे बने हुए हैं, स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम टिश्यू से बने हुए हैं। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये पहला जो टाइप का कंपाउंड एपिथेलियम का टिश्यू का नाम है, जिसका नाम है स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम, ये आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है दोस्तों, <clears throat> आगे बढ़ते हैं। सेकंड टाइप का जो टिश्यू है हमारा, जो कि है ट्रांजिशनल एपिथेलियम टिश्यू। तो इसमें क्या होता है कि जो स्ट्रक्चर होता है ना ये टिश्यू का, ये सेम होता है हमारे स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम जैसा, लेकिन इसमें जो सेल्स होते हैं ये थोड़े से चेंजेस करते हैं अपने आप को। It can undergo a change in their shape, यानी कि शेप अपना चेंज कर सकता है, इसका स्ट्रक्चर भी वो चेंज कर सकता है। एंड किसके ऊपर डिपेंड करता है, डिग्री ऑफ the stretch, यानी कि कितना आप स्ट्रेच करते हो वो ऑर्गन को, कितना स्ट्रेचिंग मूवमेंट होता है, वो स्ट्रेचिंग मूवमेंट के अकॉर्डिंगली वो अपना शेप जो है वो चेंज कर पाता है, अपना स्ट्रक्चर जो है वो चेंज कर पाता है। मेन फंक्शन यही है डिस्टेंशन ऑफ the organ, यानी कि स्ट्रेचिंग करना, डिस्टेंट करना उसको, ऑर्गन्स को, एक तरीके से इसका काम है। एग्जाम्पल यूरिनरी ब्लैडर। अब आपको पता है यूरिनरी ब्लैडर जो होता है हमारा, इसमें आपका जो टॉयलेट्स होते हैं ना वो स्टोर होते हैं। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको लाइक टॉयलेट आया रहता है लेकिन आप उसको कर नहीं पाओगे because वहाँ पे आसपास वॉशरूम नहीं है, तो आप उसको स्टोर करते हो एंड वो धीरे धीरे करके फूलने लगता है। आपका जो एब्डोमेन का नीचे वाला पोर्शन जो होता है जहाँ पे यूरिनरी ब्लैडर होता है, वो पूरा टॉयलेट उसमें भर जाता है और धीरे धीरे स्वेल होने लगता है, फूलने लगता है। क्यों? क्योंकि वो स्ट्रेचेबल हो सकता है। तो इतना ज़्यादा भी नहीं होता लेकिन थोड़ा अमाउंट में वो स्ट्रेचेबल हो सकता है क्योंकि उसके अंदर टॉयलेट धीरे धीरे भरने लगता है। एंड जब भी आपको मौका मिलता है आप वॉशरूम में जाके उसको रिलीज कर देते हो, फिर वो कॉन्ट्रैक्ट भी हो जाता है, रिलैक्स भी हो जाता है। यानी कि यूरिनरी ब्लैडर जो होता है वो ये ट्रांजिशनल एपिथेलियम टिश्यू से बनता है। दैट्स वाई वो उसके अंदर स्ट्रेचिंग जो है, डिस्टेंशन जो है वो हो पाता है। क्लियर है दोस्तों? बात करेंगे नेक्स्ट जो टाइप का टिश्यू हम लोग को पढ़ना है, यहाँ पे एक नया टॉपिक शुरू हो रहा है जिसका नाम है कनेक्टिव टिश्यू। तो ये कनेक्टिव टिश्यू, जैसे नाम से पता चलता है कि कनेक्टिव टिश्यूज ऐसे टिश्यू होते हैं जो कनेक्शन का काम करते हैं, यानी कि कुछ ऑर्गन्स को या फिर कुछ भी चीज को जोड़े रखते हैं। That's why it is called as the connective tissue. Okay, तो जैसे कि नाम से ही बोल सकते हैं, it connects and supports and provide strength to our body tissues and organ. यानी कि जो हमारे बॉडी के टिश्यूज होते हैं, ऑर्गन्स होते हैं, इनको कनेक्शन भी प्रोवाइड करता है, जोड़े रखता है, साथ में सपोर्ट प्रोवाइड रखता है एंड साथ ही में स्ट्रेंथ देता है, मजबूती प्रदान करता है। तो ये इसीलिए हम लोग इसको बोलते हैं कनेक्टिव टिश्यू। और ये कनेक्टिव टिश्यू जो होता है, it also protects the vital organ, जो हमारे नेसेसरी ऑर्गन्स होते हैं, जरूरी ऑर्गन्स जो होते हैं हमारे लिए, उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, बॉडी को भी प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है और हमें हेल्प करता है हीलिंग प्रोसेस में। यानी कि कभी चोट लग गई, कुछ ऐसा चीज़ हो गया तो उसको हील करने में, यानी कि जख्म को भरने में जल्दी हेल्प करता है हीलिंग प्रोसेस में। ठीक है। These are the embedded in the abundant intercellular space called matrix. यानी कि इसके अंदर अगर देखा जाए तो इंटरसेलुलर स्पेस सब्सटेंस प्रेजेंट होते हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, मैट्रिक्स बोलते हैं। एंड यही मैट्रिक्स के हिसाब से अगर मैं बात करूं, based on the type of the matrix जो कि इसके अंदर प्रेजेंट है, उसके हिसाब से बात करेंगे तो ये जो कनेक्टिव टिश्यू होते हैं ना, वो तीन टाइप में क्लासीफाई होते हैं। एक होता है आपका कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर, दूसरा होता है सपोर्टिव कनेक्टिव टिश्यू एंड तीसरा होता है फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू। तो ये तीनों हम लोग आज जो है ठीक से यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पे कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर की। तो क्या होता है कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर, इसकी बात करें तो कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर जो होता है ये जनरली दो टाइप के टिश्यू होते हैं इसमें। एक तो होता है लूज कनेक्टिव टिश्यू और दूसरा होता है डेंस कनेक्टिव टिश्यू। तो लूज जो होता है कनेक्टिव टिश्यू, इसमें जो मैट्रिक्स प्रेजेंट रहता है, जो बेस सब्सटेंस जो प्रेजेंट होता है ना, उसका स्ट्रक्चर अगर बात करें तो वो सेमी सॉलिड होता है, यानी कि ना कि वो ना ही वो कोई सॉलिड है ना ही वो कोई लिक्विड है, तो सेमी सॉलिड होता है। जैसे कि जेली लाइक स्ट्रक्चर होता है ना, आपने जेली का बचपन में खाया होगा, जेलाटिन जिसको बोलते हैं, तो jelly like viscous matter present होते हैं जो कि जेलाटिन से बना होता है, ठीक है। और इसमें भी दो टाइप होते हैं, यानी कि जो लूज कनेक्टिव टिश्यू आप जो पढ़ रहे हो दोस्तों, इसमें भी दो प्रकार है। तो आप सोच सकते हो दोस्तों कितने टाइप्स के अंदर टाइप्स के अंदर टाइप्स हम लोग देखते जा रहे हैं, तो कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये सभी चीज को याद रखना। वन बाय वन सीक्वेंस में आप याद रखोगे तो डेफिनेटली अगर ये क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछेंगे तो आप अच्छे मार्क्स जो है स्कोर कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। ओके, तो जैसे हमने पढ़ा कि कनेक्टिव टिश्यू में दो टाइप थे, loose connective and dense connective. तो अब ये लूज कनेक्टिव में भी दो टाइप है, एक है आपका एरियोलार टिश्यू एंड दूसरा है एडिपोज टिश्यू। तो ये जो एरियोलार टिश्यू है और एडिपोज टिश्यू है वो एग्जैक्टली क्या होता है ये हम लोग डिस्कस करते हैं। सबसे पहली बात एरियोलार टिश्यू की। तो एरियोलार टिश्यू में अगर बात करेंगे तो यहाँ पे जो मैट्रिक्स होता है ना ये टिश्यू का, इसके अंदर दो टाइप के फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं, एक होता है व्हाइट फाइबर, दूसरा होता है येलो फाइबर। तो व्हाइट फाइबर्स जो होता है ना वो किससे बनता है, कोलाजन से बनता है, जो कि आपके टिश्यूज को टेंसाइल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, यानी कि जो आपके टिश्यूज में खिंचाव जो महसूस होता है ना, जो आप स्ट्रेच कर सकते हो, खींच कर सकते हो, अपने आप को स्ट्रेच करके लंबा लेके जा सकते हो, तो वो जो खिंचाव महसूस होता है, दो तनाव जिसको हम लोग बोलते हैं, टेंसाइल स्ट्रेंथ हिंदी इंग्लिश में बोलते हैं, तो ये चीज पॉसिबल होता है बिकॉज इसके अंदर कोलाजन प्रेजेंट है और व्हाइट फाइबर्स का ये काम होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है।
दूसरा जो फाइबर इसमें प्रेजेंट है येलो फाइबर्स, तो येलो फाइबर जो है वो इलास्टिन से बनता है, इसी के लिए ये क्या होता है, इलास्टिक इन नेचर होता है। तो जो आपका इलास्टिसिटी जो आती है ना आपके ऑर्गन्स के अंदर, जैसे आपका स्किन है या फिर जो भी बॉडी पार्ट्स है, तो जो इलास्टिसिटी जो आती है ना वो इसी चीज की वजह से आती है, बिकॉज ऑफ इलास्टिन जो प्रेजेंट होता है येलो फाइबर्स के अंदर, उसके वजह से आती है, ठीक है। और ये जो टिश्यू होता है it acts as a packing material, क्योंकि अगर ये आपस में जुड़ जाते हैं तो एक पैकिंग मटेरियल जैसा दिखता है जो कि हेल्प करता है हीलिंग प्रोसेस में, यानी कि कोई भी जख्म को भरने के लिए, हील करने के लिए, तो हीलिंग प्रोसेस में ये बहुत ही अच्छा साबित होता है tissue. And also it connects the different organs और the layer of the tissue, यानी कि जो अलग अलग ऑर्गन्स होते हैं और जो लेयर ऑफ टिश्यू से इसको कनेक्ट करने के लिए, जोड़े रखने के लिए ये टिश्यूज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, एरियोलर टिश्यू की। और कहाँ पाया जाता है ये वाला टिश्यू? अक्सर पाया जाता है हमारे स्किन के नीचे, यानी कि जो भी हमारा ऊपर का स्किन का लेयर होता है उसके नीचे जो लेयर होता है टिश्यू का वो हमारा एरियोलर टिश्यू होता है। मसल्स के बीच में, बोन्स के ऊपर, सॉरी बोन्स के ऊपर जो स्किन होता है उसके ऊपर हो गए, और ऑर्गन्स के आजू बाजू जो है ये एरियोलर टिश्यू जो है वो प्रेजेंट होता है। ये चीज आपको याद रखना है। तो ये था हमारा सबसे पहला टाइप ऑफ एरियोलर टिश्यू, ये हमने देख लिया। उसके बाद जो था सेकंड टाइप यानी कि एडिपोज टिश्यू। तो एडिपोज टिश्यू क्या होता है, तो ये जो टाइप का टिश्यू है ना, इसमें बड़े बड़े number of, large number of adipocytes present होते हैं, जो कि एक तरीके से फैट्स के टिश्यू होता है। एडिपोसाइट्स आपने पहले पढ़ा भी होगा, नहीं भी पढ़ा होगा तो आपको याद रखना, that is nothing but the fat tissue. तो ये प्रेजेंट होते हैं एडिपोज टिश्यू के अंदर। और सेल्स जो होते हैं ना, या तो वो राउंडेड शेप में होता है या तो वो पॉलीगोनल शेप में होता है, या ये चीज आपको याद रखना है। और इसमें जो न्यूक्लियस होता है वो पेरीफेरी की तरफ शिफ्ट हो जाता है, क्योंकि नॉर्मली आपको पता है कि कोई भी सेल के अंदर न्यूक्लियस जो होता है बीच में प्रेजेंट होता है, लेकिन ये कंडीशन में क्या होता है कि जो पेरीफेरी होता है, यानी कि जो आउटर मोस्ट लेयर है ना ये वाला, उसकी तरफ जो है न्यूक्लियस चला जाता है, तो शिफ्ट हो जाता है पेरीफेरी की तरफ से, बिकॉज वहां पे क्या आ जाता है, फैट्स आ जाता है। जैसे मैंने बोला कि इसके अंदर एडिपोसाइट्स टिश्यू प्रेजेंट है, यानी कि फैट्स प्रेजेंट है, तो फैट जो है वो स्टोर हो जाते हैं सेल के अंदर, किसके फॉर्म में, पानी जैसा ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में एक तरीके से भर जाते हैं सेल के अंदर। तो जब सेल के अंदर फैट्स के लेयर जब भर जाएंगे तो ऑब्वियसली जो न्यूक्लियस होगा वो कहाँ चले जाएगा, एकदम कोने में चले जाएगा, पेरीफेरी की तरफ चला जाएगा। और ये जो एडिपोज टिश्यू है इसमें भी कुछ टाइप्स होते हैं। अगर मैं बात करूं तो there are two types of adipose tissue. एक होता है आपका व्हाइट एडिपोज टिश्यू, दूसरा होता है ब्राउन एडिपोज टिश्यू। और इसका फंक्शन की अगर मैं बात करूं तो function of this adipose tissue, क्योंकि adipose tissue is nothing but a type of fat layer, fats के टिश्यू होते हैं, तो इसीलिए ये जो एडिपोज टिश्यू होता है ना, ये एक इंसुलेटर जैसा काम करता है, एक बहुत ही अच्छा इंसुलेटर जैसा काम होता है, एक करता है। It acts as a very good insulator and also act as a shock absorber. आपको झटका महसूस ना हो, शॉक इंजरी ना हो, तो उसको यहाँ पे बचाने के लिए फैट जो होते हैं ये बहुत ज्यादा कामगर होते हैं। दैट्स वाई हमारा एडिपोज टिश्यू बहुत ही अच्छा होता है हमारे लिए। और ये टिश्यूज कहाँ प्रेजेंट होते हैं हमारे बॉडी में, जनरली सोल में। आपका जो सोल होता है ना, पैर के नीचे वाला पार्ट, जिसके वजह से आप चल पाते हो ना, ऑब्वियसली जब आप नंगे पैर चलते हो तो आपको ज्यादा पेन महसूस नहीं होता, क्योंकि वो कुशन जैसा काम करता है। तो वो कुशनिंग कहाँ से आया, बिकॉज ऑफ फैट्स लेयर, और वो क्यों है, because of the adipose tissue. तो आपके सोल हो गए, पैरों के नीचे वाला पार्ट, और पाम हो गया आपके हाथों के आगे वाला part, that is the soft वाला पार्ट। और ये कुशन जैसा काम करता है क्योंकि इसके अंदर जो टिश्यू है वो एक एडिपोज टिश्यू है जिसके अंदर फैट्स कंटेंट ज्यादा होता है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि हमारा सेकंड टाइप ऑफ टिश्यू भी आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात कर लेते हैं हमारा नेक्स्ट टाइप ऑफ टिश्यू जो कि है आपका डेंस कनेक्टिव टिश्यू। तो सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था, यहाँ पे आप वापस देख सकते हो दोस्तों, सबसे पहला हमने पढ़ा था कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर, ठीक है, कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर हम लोग पढ़े थे। तो कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर में हमने पढ़ा था कि लूज कनेक्टिव टिश्यू और डेंस कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है। इसमें से हमने सबसे पहला अभी पढ़ा लूज कनेक्टिव टिश्यू, जिसमें हमने दो टाइप पढ़ा, एरियोलार और दूसरा अभी पढ़ा हमने एडिपोज। ये आपको समझ में आ गया। अब यहां पे हम बात करने वाले हैं सेकेंड टाइप यानी कि डेंस कनेक्टिव टिश्यू का, ठीक है। तो डेंस कनेक्टिव टिश्यू में ये टिश्यू में क्या होता है कि जो फाइबर्स और फाइब्रोब्लास्ट होते हैं ना, ये बहुत ही ज्यादा आपस में कॉम्पैक्टली अरेंज होते हैं, आपस में बहुत स्ट्रांगली अटैच होते हैं। और ये भी जनरली दो टाइप के होते हैं, एक होता है डेंस रेगुलर एंड दूसरा होता है डेंस इरेगुलर टिश्यू। तो डेंस रेगुलर टिश्यू की बात करें तो इसमें जो एग्जाम्पल होते हैं वो टेंडॉन्स होते हैं और लिगामेंट्स होते हैं। आपको पता है टेंडॉन्स एंड लिगामेंट्स क्या होते हैं। तो टेंडॉन्स जो होता है ना वो कनेक्ट करता है आपके मसल को बोन को। जैसे कि आपको पता है कि जो हमारा मसल्स है और बोन्स आपस में जुड़े हुए रहते हैं, ऐसा तो होता नहीं है ना कि बोन अलग हो गया और उसके ऊपर जो मसल है वो अलग हो गए, ऐसा तो होता नहीं है। तो नॉर्मली आपका जो टेंडॉन्स होता है वो मसल्स और बोन को आपस में जोड़े रखने के लिए काम करते हैं और वो टेंसाइल स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड करते हैं बोन्स और मसल्स को। एग्जाम्पल है हैमस्ट्रिंग, जो आपके लाइक जांघों में होता है हैमस्ट्रिंग, आपको पता है क्रिकेट में आपने देखा होगा हैमस्ट्रिंग इंजरी होती रहती है, ठीक है। तो वो एक तरीके से टेंडॉन जो होता है वो मसल्स और बोन्स को वहां पे पकड़ के रखता है, और हैमस्ट्रिंग जो होता है टेंडॉन वो हमारे जो ऊपर के यानी कि थाई मसल्स जो होते हैं उसको बोन से पकड़ के रखता है वहां पे। दैट्स वाई ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। और वही बात करें दूसरा जो होता है इसके अंदर लिगामेंट्स, तो लिगामेंट्स जो होते हैं वो इलास्टिक टिश्यू से बने होते हैं और येलो फाइबर से बने होते हैं, इसके लिए इलास्टिसिटी प्रेजेंट है क्योंकि उसके अंदर इलास्टिन प्रेजेंट होता है। और ये एक रेगुलर पैटर्न में अरेंज होते हैं और ये जो है जॉइंट्स में प्रेजेंट होते हैं। अगर एक जॉइंट ये है, दूसरा जॉइंट ये है, तो दोनों को जोड़ रख, जोड़ रखने का काम जो करता है ना एक तरीके से जॉइंट को जुड़ जुड़े हुए रखने का और कुशनिंग प्रोवाइड करता है कि जॉइंट जब आप मूव करते हो, हिलाते हो जॉइंट को, जैसे एल्बो जॉइंट्स को अभी आप हिला के देखो तो थोड़ा भी आपको पेन महसूस नहीं होता क्योंकि उसमें कुशन लगा हुआ है। तो वो जो कुशनिंग का काम करता है वो कौन करता है, लिगामेंट्स करता है। यानी कि सॉफ्ट बोन होता है एक तरीके से, दो दो जोन को, दो बोन्स को जोड़ने का काम जो करता है वो लिगामेंट्स होता है, ठीक है। और also they can prevent the dislocation of bone, दोनों बोन को अलग अलग होने नहीं देता है, डिसलोकेट होने नहीं देता है, यही काम है लिगामेंट्स का। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये भी चीज आपको बहुत ही इजीली क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं हमारा तीसरा टाइप का जो टिश्यू है जिसका नाम है सपोर्टिव कनेक्टिव टिश्यू। तो ये जो सपोर्टिंग कनेक्टिव टिश्यू जो है नॉर्मली ये भी दो टाइप के होते हैं, सपोर्ट करने के लिए काम आता है ऑब्वियसली, कनेक्टिव टिश्यू है, सपोर्टिंग कनेक्टिव टिश्यू है, लेकिन ये भी दो टाइप के होते हैं, एक होता है कार्टिलेज, दूसरा होता है बोन। तो ये जो कार्टिलेज एंड बोन क्या होता है ये सब चीज हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों, लेकिन आज नहीं, हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए आज इतना ही दोस्तों। Thank you so much for watching this video and उम्मीद करता हूँ कि हर एक चीज आपको आज जो भी हमने आपको पढ़ाया है रिगार्डिंग टिश्यूज, जो भी आपका कनेक्टिव टिश्यू हमने देखा, ये सभी चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा। जल्द मिलेंगे हमारे अगले लेक्चर में जिसमें हम लोग इसके आगे का पार्ट जो है सपोर्टिव कनेक्टिव टिश्यू का वो सभी चीज़ कवर कर लेंगे। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.